नमस्ते, मैं Dr. Somveer Arya आप सभी योग जिज्ञासुओं का स्वागत करता हूं योगदर्शन की व्याख्यान माला के इस कार्यक्रम में। आज हम बात करेंगे विभूति पाद के दसवें सूत्र की, जिसमें शांत चित्त की, जो चित्त हमारा जो शांत हो गया उसकी अवस्था की बात की गई, उसमें किस प्रकार की उसकी अवस्था होती है। तो चलिए जानते हैं सूत्र को। तस्य प्रशांत वाहिता संस्कारात, यानी कि तस्य यानी कि उसकी चित्त की, संस्कारात यानी कि संस्कारों के प्रभाव से जब संस्कार हमारे दब जाते हैं, छिप जाते हैं, उसके बाद जो उसकी वाहिता यानी कि जो स्थिति होती है प्रशांत यानी कि बिल्कुल शांत होती है। तो एक लाइन में हम इसको कहें, जब हमारे चित्त के संस्कार, संस्कारों के प्रभाव से चित्त के जो संस्कार होते हैं वो दब जाते हैं, उनके दब जाने से हमारे जो चित्त की जो गति होती है, जो चित्त की जो स्थिति या गति होती है वो बिल्कुल शांत होती है। प्रशांत वाहिता यानी कि वाहिता यानी कि स्थिति या गति, और जो प्रशांत है उसका अर्थ बिल्कुल शांत होती है, बिल्कुल स्थिर रहती है। तो देखिए, व्युत्थान काल होता है तो हमारा चित्त अस्थिर होता है, तो वो जो उसकी गति होती है वो भी अस्थिर होती है। लेकिन जैसे ही निरोध हो जाता है उनका, निरोध होने के बाद उसकी जो गति होती है बिल्कुल शांत हो जाती है, बिल्कुल किसी प्रकार की हलचल नहीं होती, बिल्कुल एक शांत गति में वो हमारे संस्कार रहते हैं। तो संस्कारों के प्रभाव से जो चित्त की जो गति है वो बिल्कुल प्रशांत वाहिता यानी कि बिल्कुल गति शून्य या स्थिर कहें या किसी भी प्रकार की हलचल से रहित अवस्था होती है, उसको कहा है। तो चित्त की अवस्था कब हो, कैसे कैसे मानी जाएगी? चित्त की अवस्था संस्कारों के प्रभाव से यानी कि निरोध संस्कार, निरोध संस्कार जब प्रभावी होते हैं यानी कि जब संस्कार दब जाते हैं, छिप जाते हैं, तो चित्त की जो अवस्था होती है बिल्कुल स्थिर होती है। लेकिन व्युत्थान काल में उनकी जो अवस्था होती है वो अस्थिर होती है। यहाँ पे निरोध होने के बाद की बात कही गई है, उसकी गति की गति अथवा स्थिति वो बिल्कुल हलचल से रहित होती है, बिल्कुल शांत होती है, स्थिर होती है, किसी प्रकार की उसमें कोई गति नहीं होती। तो ये हमने निरोध परिणाम होने के बाद चित्त की जो गति है, अवस्था है, उसको जाना। जल्द ही ग्यारहवें सूत्र के साथ आपके सामने प्रस्तुत होता हूँ। तब तक के लिए आप सबका धन्यवाद। नमस्ते।